हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग डिस्कॉस करेंगे स्क्वारिंगे नंबर विच इस प्लोज तू 100 मतलब ऐसी संख्या का बढ़ निकालना स्क्वार निकालना जो की 100 के नज्जीक हो इसके लिए भी हम वह ही कॉंसेट लगाएंगे जो हमने स्क्वारिंग एनबर विच फ्लोज तू 50 के लिए सीखा था इसका मतलब दी की संख्या का जिसका स्क्वार हमें निकालना है उसका हम लोग 100 के 100 से डिस्टेंस निकालने के लिए सेंची जैसे दीवी संख्या दी 106 है तो इसका 100 से दिस्टेंस होगा प्लस 6 स्विप्रका दीगे संख्या 92 है तो इसका दिस्टेंस होगा माइनस 8 गिवन नॉबर के स्क्वायर को हम लोग दो पार्ट में बनाएंगे हमेंसा जीटिंस का स्क्वायर होगा और आगे कर दो जीट होगा वह नंबर जो हमारा गिवन नंबर है वह नंबर और 100 से उस नंबर का डिस्टेंस होता है इस theory को हम लोग 106 का square निकालने में लगाएंगे square का 2 part distance का square जो की हमार 6 है 6 का square और first part बनेगा हमारा number जो की खुद 106 है और इसका 100 से distance जो की plus में 6 है 112 and 36 उसी प्रकार 92 का square हम निकालने इसको भी दो पार्ट से बनाएंगे last का part इसके distance का square और first part number और number का 100 से distance इन दोनों का sum यह बनता है 92 minus 8 84 और last part बनता है 8 का square 64 तो यह हमार 92 का square आ गया let's suppose next number हमारा 109 है इसका हमें square निकालना है इसका 100 इसका square मिलता है 118 and 81 झाल कि बनाएल IF नब करके आएफव।